नमस्कार, मैं प्रिया। आज है 16 अप्रैल। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। स्कूल में शिक्षकों की मौजूदगी को लेकर Bihar सरकार ने जारी किया फरमान। अब सरकारी आवास छोड़ने से पहले होगी वीडियोग्राफी। अब आम नागरिक आसानी से पहुंच सकेंगे Bihar पुलिस तक। Covid-19 के बढ़ते असर के कारण NEET परीक्षा हुई स्थगित। विजडन अल्मेनाक ने विराट कोहली को बताया दशक का सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर। तो चलिए बढ़ते हैं Bihar की 25 बड़ी खबरों की ओर अब विस्तार से। स्कूलों में शिक्षकों की मौजूदगी को लेकर Bihar सरकार ने जारी किया फरमान। Covid-19 के बढ़ते प्रभाव के कारण शिक्षण संस्थान को छात्रों के लिए तो बंद कर दिया गया था, लेकिन शिक्षक अब भी स्कूल जा रहे थे। इस बीच Bihar सरकार ने शिक्षकों की सहूलियत को ध्यान में रखते हुए नया फरमान जारी किया है, जिसके तहत कोरोना को देखते हुए शिक्षा विभाग ने फैसला किया है कि अब किसी भी स्कूल में केवल एक तिहाई शिक्षक ही एक दिन में मौजूद रहेंगे। शिक्षा विभाग की तरफ से जारी नए आदेश के मुताबिक इस अवधि में प्रिंसिपल और टीचर स्कूल के कार्यालय संबंधी अभिलेखों का निरीक्षण, भेजे जाने वाले प्रतिवेदनों का अपडेट, लेखा संधारण का लंबित कार्य करेंगे। Bihar में डरा रहे हैं कोरोना के नए मामले। Bihar में Covid-19 प्रभावितों की संख्या में लगातार बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार Bihar में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर 6133 मामलों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद Bihar में एक्टिव मरीजों की कुल संख्या उनतीस हजार अठहत्तर पर पहुंच गई है। इसके साथ ही अगर हम प्रभावित जिलों की बात करें तो अररिया में 50, अरवल में चौवन, औरंगाबाद में एक सौ पैंसठ, बांका में अंठानवे, बेगूसराय में एक सौ चौहत्तर, भागलपुर में छह सौ एक, भोजपुर में तिरासी, बक्सर में अड़सठ, दरभंगा में तैंतीस, Gaya में चार सौ इकतीस, गोपालगंज में सतहत्तर, east Champaran में बानवे, jamui में उनचालीस, jehanabad में एक सौ इकतीस, कैमूर में पंद्रह, katihar में इक्यासी, khagaria में चौबीस, kishanganj में इकतीस, lakhisarai में पचास, madhepura में इक्यावन, madhubani में अड़तालीस, munger में एक सौ सैंतालीस, मुजफ्फरपुर में दो सौ पैंसठ, nalanda में एक सौ नौ, nawada में इकतालीस, patna में दो हजार एक सौ पाँच, पूर्णिया में चौरासी, rohtas में एक सौ सात, saharsa में एक सौ बारह, samastipur में पचपन, saran में एक सौ इकहत्तर, shiekhpura में तेरह, sheohar में सत्ताईस, sitamarhi में तेईस, siwan में एक सौ तेईस, supaul में उनचास, vaishali में एक सौ पाँच, West Champaran में एक सौ तैंतालीस मामलों की पुष्टि हुई है। बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर 755 मरीज ठीक होकर घर वापस लौटे हैं। इसके साथ ही Bihar में ठीक होने वाले मरीजों की संख्या दो लाख सत्तर हजार पाँच सौ पचास पर पहुंच गई है। Bihar में Chaiti Chhath की शुरुआत होगी आज से। Covid-19 के बढ़ते माहौल के बीच Bihar में त्योहारों का सिलसिला भी लगातार जारी है। नवरात्र के बाद अब छठ की शुरुआत Bihar भर में आज से होने वाली है, जिसके बाद सूर्योपासना के इस पवित्र चार दिवसीय महापर्व के पहले दिन छठ व्रती श्रद्धालु नर नारी अंतःकरण की शुद्धि के लिए कल नहाय खाए के संकल्प के साथ नदियों तालाबों के निर्मल एवं स्वच्छ जल में स्नान करने के बाद शुद्ध घी में बना अरवा भोजन ग्रहण कर इस व्रत को शुरू करेंगे। वहीं Covid-19 के बढ़ते असर के कारण इस साल भी सरकार और प्रशासन ने Patna के घाटों तालाबों में छठ अर्घ नहीं देने की हिदायत छठ व्रतियों को दे दी है।
गुजरात जीएलपीसी ने निकाली रिक्तियां, नौकरी की तलाश कर रहे युवाओं के लिए अहम सूचना। Gujarat livelihood promotion company limited ने असिस्टेंट प्रोजेक्ट मैनेजर राज्य, जिला और तालुका स्तर पर भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी किया है। जारी किए गए नोटिफिकेशन को आप आधिकारिक website O J A S dot Gujarat dot G O V dot I N पर जाकर देख सकते हैं। जिन उम्मीदवारों के पास एम बी ए और एम एस डब्ल्यू की डिग्री है वो इन पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं। कुल तीन सौ बानवे पदों पर भर्ती के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। इन पदों पर आवेदन प्रक्रिया आठ अप्रैल को शुरू हो चुकी है और बाईस अप्रैल को आवेदन का आखिरी दिन है। Bihar में नाइट कर्फ्यू लगाने को लेकर मुख्यमंत्री Nitish kumar ने जारी किया अपना बयान। Bihar में Covid-19 के ग्राफ में बीते कुछ दिनों से लगातार बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। उसके बाद अब Bihar सरकार भी पाबंदियों को लागू करने पर अग्रसर नजर आ रही है। इसी क्रम में हाल ही में Bihar में मुख्यमंत्री Nitish kumar से नाइट कर्फ्यू को लेकर के सवाल पूछा गया, जिसके बाद उन्होंने अपना बयान जारी करते हुए कहा है कि सत्रह अप्रैल को राज्यपाल की अध्यक्षता में सर्वदलीय बैठक होनी है। उस बैठक में जो भी सुझाव आएंगे उसके बाद आगे क्या करना है इस पर निर्णय लिया जाएगा। फिलहाल हम लोग एक एक चीज पर नजर रखे हुए हैं। इसके साथ ही उन्होंने Bihar में जांच की संख्या बढ़ाए जाने की बात भी कही। अब सरकारी आवास छोड़ने से पहले होगी वीडियोग्राफी। भवन निर्माण विभाग सरकारी आवास के रखरखाव के संबंध में कई कई तरह के नए गाइडलाइन को जारी कर दिए हैं। अक्सर माननीय या अधिकारी कर्मियों द्वारा सरकारी आवास छोड़ने के बाद प्रॉपर्टी को क्षति पहुंचाने की बात सामने आती रहती है। हालांकि यह बातें तब सामने आती है जब आवास की जांच की जाती है, तब तक माननीय अधिकारी और कर्मी किसी भी तरह की क्षति से इनकार कर देते हैं। हालांकि अब ऐसा नहीं हो सकेगा, क्योंकि लगातार आ रही शिकायतों के बाद Bihar सरकार ने निर्णय लिया है कि आवास छोड़ने के बाद पूरी वीडियोग्राफी करानी होगी। इसके साथ साथ कार्यपालक अभियंता एनओसी जारी करेंगे। इसके साथ ही आवास खाली हो जाने के बाद संबंधित कार्यपालक अभियंता उस आवास को फिर से रहने लायक बनाकर तैयार रखेंगे ताकि नए व्यक्ति को आवास आवंटित किया जा सके। राजस्व एवं भूमि सुधार कार्यालय हुआ बंद। Bihar में Covid-19 का संक्रमण लगातार बढ़ता जा रहा है। ऐसे में कई कार्यालयों पर ताला लग गया है। इसी क्रम में राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में हुए कोरोना कहर के बाद विभाग को भी बंद कर दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि सचिवालय के कई विभागों में कोरोना से कर्मचारी और अधिकारी संक्रमित हो गए थे, जिसके बाद कार्यालय को अब रविवार तक के लिए पूरी तरीके से बंद कर दिया गया है। ज्ञात हो संयुक्त सचिव कंचन कपूर सहित चार अन्य कर्मचारी कोरोना संक्रमित हो गए हैं। उसके बाद ही आनन फानन में यह फैसला लिया गया है। इसको लेकर एक पत्र भी जारी किया गया है। इसके साथ ही आज यानी कि शुक्रवार को राजस्व एवं विश्वास सुधार विभाग मंत्री द्वारा लगने वाले अदालत को स्थगित कर दिया गया है। Covid-19 के कारण Rajgir nature safari पर लगा ताला। Covid-19 के कारण एक बार फिर से पाबंदियां बढ़ाई जा रही है। इसी क्रम में Rajgir nature safari जो कुछ दिनों पहले ही पर्यटकों के लिए शुरू किया गया था, उसको फिर से बंद कर दिया गया है। आपको बता दें कि नेचर सफारी nalanda और Gaya के बीच जेठियन जाने वाले मार्ग में है। इसकी राजगीर शहर से दूरी लगभग दस किलोमीटर है। सोन भंडार और जरासंघ अखाड़ा से लगभग आठ किलोमीटर है। अधिकांश भूभाग सोनागिरी और वैभागिरी के बीच में है। ज्ञात हो होली से पहले छब्बीस मार्च को सीएम Nitish kumar ने नेचर सफारी का लोकार्पण किया था। हालांकि Covid-19 के बढ़ते प्रसार के कारण इसे बंद कर दिया गया है।
अब आम नागरिक आसानी से पहुंच सकेंगे Bihar पुलिस तक। अब Bihar वासियों का पुलिस तक पहुंचना और ज्यादा आसान होने वाला है, क्योंकि Bihar पुलिस के डायल सौ को अपना भवन मिल गया है। पहले यह ट्रैफिक एसपी कार्यालय भवन में चल रहा था, जहां पर तीन शिफ्टों में सौ पुलिसकर्मियों की तैनाती की गई थी। एक शिफ्ट में पैंतीस पुलिसकर्मी ड्यूटी करेंगे। वर्तमान में यहाँ तीस लाइनें हैं, जिसके कारण एक बार में उतने ही कॉल को रिसीव किया जा सकता है। डायल सौ के माध्यम से पूरे Bihar से आने वाली सूचना और लोगों की समस्या को रजिस्टर पर अंकित किया जाता है और फिर संबंधित थाना के प्रभारी को फोन कर जानकारी दी जाती है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि इसका उद्घाटन रेंज आईजी संजय सिंह ने किया। यह भवन Patna पुलिस अस्पताल के बगल में बनाया गया है। कोरोना काल में पप्पू यादव ने फिर बढ़ाया मदद का हाथ। Bihar में Covid-19 की स्थिति भयावह होती जा रही है। इसी बीच पप्पू यादव ने एक बार फिर से मदद का हाथ आगे बढ़ाया है, जिसके तहत जा प्रमुख पप्पू यादव ने पार्टी नेताओं के साथ बैठक कर तीन हेल्पलाइन नंबर छह दो शून्य नौ दो एक तीन नौ दो शून्य, नौ एक दो दो एक छह दो आठ चार पाँच, सात शून्य शून्य चार शून्य नौ एक एक तीन शून्य जारी किया है और कहा है कि इस हेल्पलाइन पर कोरोना पीड़ित अपनी समस्या बता सकते हैं। जन अधिकार पार्टी इस संकट को एक आपदा मानती है और ऐसे लोगों की हर संभव मदद आपदा पीड़ित की तरह ही की जाएगी। इसके साथ ही पप्पू यादव ने Covid-19 के माहौल में बेरोजगारों की संख्या बढ़ता देखते हुए सरकार से मांग की है कि सरकार मजदूरों के लिए एक आर्थिक पैकेज की घोषणा करे। मुख्यमंत्री Nitish kumar ने ली कोरोना वैक्सीन की दूसरी डोज। Bihar समेत पूरे देश में Covid-19 के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। Bihar में भी हर दिन मिल रहे मामलों ने रिकॉर्ड तोड़ दिया है। इसी बीच मुख्यमंत्री Nitish kumar ने बीते दिन वैक्सीन के दोनों डोज को ले लिया है, जिसके बाद उन्होंने अपना बयान जारी करते हुए कहा है कि दुनिया भर में यह स्थिति उत्पन्न हुई है। Bihar राज्य में जिस तरह धीरे धीरे कोरोना बढ़ रहा है, उसको देखते हुए एक एक चीज पर नजर है। इसका उपाय है कि ज्यादा से ज्यादा टेस्ट हो सके। आरटीपीसीआर टेस्ट पर फोकस है। टीकाकरण भी जोर शोर से होता रहेगा ताकि कोरोना का असर कम से कम लोगों पर हो। Covid-19 के बढ़ते असर के कारण NEET परीक्षा हुई स्थगित। देश भर में NEET परीक्षा की तैयारी कर रहे परीक्षार्थियों के लिए अहम सूचना। Covid-19 की नई लहर ने एक बार फिर से देश को चिंता में डाल दिया है, जिसके बाद अब सरकार ने अपना फरमान जारी करते हुए NEET की परीक्षा को स्थगित करने का ऐलान किया है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने कहा कि Covid-19 के बढ़ते मामलों को देखते हुए NEET पीजी प्रवेश परीक्षा को टालने का फैसला लिया गया है। आपको बता दें, यह परीक्षा अठारह अप्रैल को आयोजित होने वाली थी। इसको लेकर चौदह अप्रैल को एडमिट कार्ड भी जारी कर दिया गया था। इस परीक्षा का आयोजन नेशनल बोर्ड ऑफ एग्जामिनेशन की तरह से किया जाता है। हालांकि अब इस परीक्षा का आयोजन कब होगा, इसको लेकर कोई जानकारी सामने नहीं आई है। इससे पहले सीबीएसई की तरफ से भी कोरोना के बढ़ रहे मामलों के कारण चार मई से शुरू होने वाले दसवीं की परीक्षा को रद्द कर दिया गया है। वहीं बारहवीं की परीक्षा स्थगित कर दी गई है। Patna में ऑक्सीजन की किल्लत को लेकर जिलाधिकारी ने जारी किया आदेश। Covid-19 के ग्राफ में जिस तरीके से बढ़ोतरी हो रही है और सबसे ज्यादा मामले Patna में ही मिल रहे हैं, ऐसे में स्वास्थ्य विभाग की परेशानी भी बढ़ गई है। हालांकि इसी बीच कई जगह से ऑक्सीजन की कमी होने की खबर भी सामने आई थी, जिसके बाद जिलाधिकारी ने तुरंत एक्शन लेते हुए इस पर अपना फैसला जारी किया है, जिसके तहत बीते दिन इस मामले को लेकर एक समीक्षा बैठक की गई, जिसके बाद ऑक्सीजन सप्लाई करने वाली एजेंसियों को निर्देश दिया गया है कि वो सबसे पहले अस्पतालों को ऑक्सीजन की सप्लाई करे। अस्पतालों को ऑक्सीजन आपूर्ति करने के बाद ही अन्य जगहों पर इसकी आपूर्ति की अनुमति दी जाएगी।
Bihar प्रशासनिक सेवा के 15 अधिकारियों को किया गया प्रतिनियुक्त। Bihar प्रशासनिक सेवा के लगभग 15 अधिकारियों को प्रतिनियुक्त कर दिया गया है, जिसके तहत बीते दिन इन सभी 15 अधिकारियों को नियुक्ति Patna समाहरणालय में कर दी गई है। इस संबंध में सामान्य प्रशासन विभाग ने आदेश जारी कर दिया है। खबरों की माने तो ये सभी अधिकारी संघ लोक सेवा आयोग द्वारा 18 अप्रैल को आयोजित एनडीए की परीक्षा के सफल आयोजन को लेकर जोनल दंडाधिकारी बनाए गए हैं। जिन अधिकारियों को प्रतिनियुक्त किया गया है उनमें राशिद कलीम अंसारी, अनुज कुमार, वसीम अहमद, सियाराम सिंह, शाहिद परवेज, दिलीप कुमार अग्रवाल, चित्रगुप्त कुमार, मंजीत कुमार, चंद्रशेखर प्रसाद सिंह, कृष्ण मोहन सिंह, सुरेंद्र कुमार, अशोक कुमार, सुबोध कुमार, सुभाष कुमार और विष्णुदेव मंडल का नाम शामिल है। केंद्र सरकार बिहटा में 500 बेड का जल्द खोलेगी अस्पताल। Covid-19 के बढ़ते असर के बीच केंद्र सरकार ने Bihar को बड़ी राहत दी है, जिसके तहत केंद्र सरकार की तरफ से राजधानी Patna के बिहटा में 500 बेड के अस्पताल को खोला जाएगा। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने इसको लेकर खुद सांसद रामकृपाल यादव से बातचीत की है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने सांसद रामकृपाल यादव को यह जानकारी दी है। केंद्र सरकार ने 500 बेड का Covid-19 अस्पताल शुरू करने का फैसला लिया है। इस अस्पताल को रक्षा मंत्रालय की संस्था डीआरडीओ संचालित करेगी। आपको बता दें, Covid-19 के लगातार बढ़ रहे मामलों के बीच सांसद रामकृपाल यादव ने केंद्रीय गृह मंत्री और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह को मेल भेजकर Covid-19 अस्पताल खोलने की सिफारिश की थी। Bihar में सभी अस्पतालों में अगले एक हफ्ते में लगेगा ऑक्सीजन प्लांट। Covid-19 के माहौल में Bihar की स्वास्थ्य व्यवस्था की पोल खुल गई है। हालांकि अब Bihar में स्वास्थ्य व्यवस्था को सुदृढ़ करने के लिए Bihar सरकार पूरी कोशिश करती नजर आ रही है। इसी क्रम में आने वाले एक सप्ताह में Bihar के सभी अस्पतालों में ऑक्सीजन प्लांट खोलने की कवायद तेज की जा रही है। राज्य स्वास्थ्य समिति के कार्यपालक निदेशक मनोज कुमार ने बताया है कि NMCH में ऑक्सीजन प्लांट शुरू हो चुका है। वहीं बीते दिन भी पीएमसीएच में इसकी शुरुआत हो चुकी है। इसके बाद जीएनसी बेतिया और अन्य मेडिकल कॉलेज में भी ऑक्सीजन की आपूर्ति सीधे मरीजों के बेड तक होने लगेगी। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि Bihar में लगातार कोरोना मरीजों की संख्या में इजाफा देखने को मिल रहा है, जिसके तहत ही ऑक्सीजन की कमी मरीजों को ना हो, इसको लेकर काम शुरू हो गया है। आवासीय योजना में मंत्री ने तेजी लाने के लिए दिए आदेश। Bihar में के ग्रामीण इलाकों में आवास विहीन लोगों के लिए Bihar सरकार जल्द से जल्द आवास मुहैया करवाने की तैयारी कर रही है। इसको लेकर Bihar में आवासीय योजना में तेजी लाने की बात कही गई है। वर्तमान समय में वित्तीय वर्ष 2016-17 में प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत प्रत्येक चयनित पात्र लाभुक को तीन किश्तों में एक लाख बीस हजार रुपए और उग्रवाद प्रभावित जिलों में एक लाख बीस हजार रुपए की सहायता राशि प्रदान की जाती है। वहीं इसको लेकर मंत्री श्रवण कुमार ने कहा है कि कोरोना संक्रमण को देखते हुए कार्यस्थल पर मास्क और सैनिटाइजर का प्रयोग किया जाए, संक्रमण रोकने के लिए अन्य कदम उठाए जाए, किंतु आवास का निर्माण कार्य जारी किया जाए। सचिवालय भी अब आया कोरोना की चपेट में। इस बार कोरोना उन सबको जद में ले रहा है जो कि पिछले बार बच गए थे। अब सचिवालय में कई अधिकारी और कोरोना कर्मचारी भी चपेट में आ गए हैं, जिसका असर सरकारी कामकाज पर दिखने लगा है। बीते दिन जारी किए गए रोस्टर के मुताबिक पैंतीस फीसदी कर्मचारी मौजूद रहे, लेकिन कई विभागों में उसमें भी कम कर्मचारी उपस्थित दिखे। जानकारों की माने तो वित्तीय वर्ष की शुरुआत में इस तरह के हालात का सीधा असर सरकारी कामकाज पर पड़ना लाजमी है। इसके कारण ही सरकारी योजनाओं के क्रियान्वयन में बड़ा रुकावट लगता दिख रहा है। सचिवालय की स्थिति इतनी गंभीर हो गई है कि कई विभागों में चार से पांच कर्मचारी पॉजिटिव हो गए हैं।
राजद के बाद अब जदयू कार्यालय पर लगा ताला। कोविड 19 के कारण एक बार फिर से पाबंदियां देखने को मिल रही हैं। वहीं राजनीति में भी कोविड 19 का असर दिखने लगा है। राजद कार्यालय पर कोविड 19 के बढ़ते प्रभाव के कारण पहले ही ताला लटक गया था, वहीं अब जदयू कार्यालय में भी बीते दिन से ताला लग गया है। खबरों की माने तो Bihar की प्रमुख सत्ताधारी दल जदयू में भी अब कोरोना के कारण बीस अप्रैल तक किसी तरह के कामकाज नहीं होंगे। कार्यालय को पूरी तरह से बंद कर दिया गया है। जदयू कार्यालय में लगातार बैठकों का दौर चल रहा था और चौदह अप्रैल तक बैठक हुई है। स्पीकर विजय सिन्हा ने विधायकों से मदद की अपील। Bihar में जैसे जैसे कोविड 19 संक्रमितों की संख्या बढ़ती जा रही है, अस्पतालों में भी बेड फुल होते जा रहे हैं। इसको लेकर विधानसभा अध्यक्ष विजय सिन्हा ने बड़ा बयान जारी किया है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि मन में डर है, सिर्फ सरकार के भरोसे कोविड 19 को हराया नहीं जा सकता है। उन्होंने आगे कहा कि सामाजिक राजनीतिक कार्यकर्ताओं को भी अब आगे आना होगा। हमारे सचिवालय में उन्नीस स्टाफ कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव पाए गए हैं। मेरे घर के भी दो स्टाफ कोविड नाइन्टीन संक्रमित हो गए हैं। मन में डर की स्थिति है, इसलिए विधायकों से अपील है कि पिछली बार की तरह इस बार भी काम करना होगा। विपदा की इस घड़ी में लोगों की मदद करनी होगी। शाहनवाज हुसैन ने ममता बनर्जी पर लगाए बड़े आरोप। बंगाल विधानसभा चुनाव का आयोजन किया जा रहा है। वहीं बंगाल विधानसभा चुनाव की आंच Bihar में भी देखने को मिल रही है। यही कारण है कि Bihar की राजनीतिक दल भी लगातार पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी को लेकर अपना बयान जारी करते नजर आते हैं। इसी क्रम में अब Bihar सरकार के उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन ने भी ममता बनर्जी को लेकर अपना बयान जारी किया है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि पिछले चार चरणों के मतदान में जनता ने ममता दीदी को आईना दिखा दिया है, इसलिए दीदी अब हताश होकर खींच निकाल रही है। जैसे सोनिया गांधी ने राहुल गांधी को आगे बढ़ाया, वैसे ही दीदी ने सिर्फ अपने भतीजे अभिषेक को आगे बढ़ाने का काम किया, लेकिन अब बंगाल की जनता ने तय कर लिया है कि टीएमसी समर्थकों का गुंडा राज खत्म करेंगे। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से है दर्ज। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से है मानी जाती है। अठारह सौ तिरपन में भारत में पहली रेल मुंबई से ठाणे के बीच चली। उन्नीस सौ नब्बे में Bihar की राजधानी शहर Patna के निकट एक खचाखच भरी यात्री गाड़ी के दो डिब्बे में विस्फोट के बाद कम से कम अस्सी लोगों की जान चली गई और पैंसठ लोग घायल हो गए थे। भारतीय अभिनेत्री लारा दत्ता का उन्नीस सौ अठहत्तर में जन्म आज के दिन हुआ। दो हज़ार ग्यारह में महावीर चक्र विजेता ब्रिगेडियर भवानी सिंह ने दुनिया को अलविदा आज के दिन कहा। आज के दिन को भारतीय रेल परिवहन दिवस और एनसीसी स्थापना दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। फेसबुक जल्द ही ला रहा है video dating app. Social media platform Facebook अपने यूजर के लिए खास डेटिंग ऐप लाने की तैयारी कर रहा है। खबरों की माने तो फेसबुक का ये ऐप वीडियो डेटिंग ऐप होगा। बता दें कि फिलहाल ये ऐप टेस्टिंग फेज में है और इसका नाम स्पार्क रखा गया है। स्पार्क ऐप यूजर के लिए फ्री रहेगा। इस ऐप में आप फेसबुक अकाउंट में क्रेडेंशियल के साथ लॉगिन कर पाएंगे। जानकारों की माने तो फेसबुक का ये ऐप टिंडर जैसे डेटिंग ऐप से बहुत अलग होगा। स्पार्क यूजर टिंडर की तरह अन्य यूजर को स्वाइप कर डायरेक्ट मैसेज नहीं कर पाएंगे। इसके बजाय वे दूसरों के साथ संबंध बनाने के लिए शॉर्ट वीडियोज में बात कर सकेंगे।
विजडन अल्मैनाक ने विराट कोहली को बताया दशक का सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर। भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान विराट कोहली ने अपने नाम अब तक कई सारे रिकॉर्ड दर्ज किए। वहीं विराट कोहली के नाम एक और नया रिकॉर्ड दर्ज कर लिया गया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, विराट कोहली को विजडन अल्मैनाक के 2010 वाले दशक का सर्वश्रेष्ठ एक दिवसीय क्रिकेटर चुना गया है। इसके साथ ही इंग्लैंड के हरफन मौला बेन स्टोक्स को दूसरे साल वर्ष का सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर चुना गया है। विजडन ने अपनी वेबसाइट पर इस बात की जानकारी दी और कहा है कि पहले एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच की पचासवीं सालगिरह पर हर दशक से पांच वनडे क्रिकेटरों को चुना गया है। राम कपूर ने पिता के गुजर जाने पर शेयर किया एक भावुक संदेश। अभिनेता राम कपूर के पिता अनिल कपूर का बीती 12 अप्रैल को निधन हो गया था। अनिल ने चौहत्तर वर्ष की उम्र में इस दुनिया को अलविदा कह दिया। राम कपूर के पिता कैंसर से जूझ रहे थे। पिता के निधन के बाद राम कपूर ने अब जाकर सोशल मीडिया पर एक पोस्ट शेयर किया है। राम कपूर ने अमूल के पोस्ट को शेयर करते हुए लिखा, जैसे अमूल ने मेरे पिता को ट्रिब्यूट दिया है, उसे देखकर मैं सच निशब्द रह गया हूँ। आप सच में एक लेजेंड थे पापा, आप हमेशा याद आओगे। ईश्वर आपकी आत्मा को शांति दे। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है कुंदन शर्मा, शाहिल कुमार, खुशबू कुमारी, विकास कुमार पटेल, ओमकार सिंह, रंजीत कुमार, पंकज कुमार, श्रवण कुमार, मुकेश कुमार, गजेंद्र सिंह, मोहम्मद जावेद हुसैन, राजपुताना गर्ल्स, मनु कुमार, कंचन कुमारी। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार कोरोना के बेलगाम बढ़ रहे माहौल का अहम कारण क्या हो सकता है? अपने जवाब हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।